My dear friend Scott, नमस्टार, आपने हुली की शुक्वामनाई दी, आपने चुनाव विजय की शुक्वामनाई दी, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत अभारी हूँ. क्विंजलाइन और न्यू साउथ वेल्स में आई बाट के कारण जान माल की श्यति के लिए मैं सभी भारतवास्यों की और से सम्वेजनाय प्रगट करता हूँ. हमारी पीछली वर्ट्यूल समीट के दोरान हमने अपने समंधों को कॉम्प्रिहंसिव स्ट्रेजिक पार्टर्शिव का रूप दिया था और मुझे प्रसंता है कि आज हम दोनों देशों के बीच एन्यूल समीट का मेकानिजम स्थापित कर रहे हैं। इससे हमारे समंधों के नियमिद रिव्यू की एक स्ट्रक्टर व्यवस्था तैयार होगी। एक्सेशन्सी, पिछले कुछ वर्षों में हमारे समंधों में उल्लेखनिय प्रगति हुई हैं। ट्रेड और इंवेस्ट्मेंट, डिफेंस और सिकुरिटी, एजुकेशन और इनोवेशन, साइन्स और टेकनोलोजी, इन सभी खेत्रों में हमारा बहुत करीबी सयोग है। कई अन्यक्षेत्र जैसे, critical minerals, water management, renewable energy, COVID-19 research में भी हमारे बीच, collaboration तेजी से बढ़ा है। बैंगलूर में Center of Excellence for Critical and Emerging Technology Policy की स्थापना की घोष्टना का मैं रिदे से बहुत पहुत स्वागत करता हूँ। साइबर और critical and emerging technologies में हमारे बीच बहुतर सयोग अनिवार यह है। हम जैसे समान मुल्यों वाले देशों की यह जिम्मेदारी है कि इन उभरती technology में उचीत वैस्विक माबदन अपनाए जाए। एक्सलेंसी हमारे comprehensive economic cooperation agreement सीका इस पर जैसे आपने कहा मैं भी चाहता हूँ कि बहुत कम समय में उल्लिखनिये प्रगति हुई हैं। मुझे पुरा विश्वास है कि बाकी बचे मुद्दों पर भी सिग्र सहमती बन जाएगी। सीका का सिग्र समापन हमारे आर्थिक समंदो, economic revival और economic security के लिए बहुत महत्वपुर होगा। कोड में भी हमारे बीच अच्छा सहयोग चल रहा है। हमारा यह सहयोग, free, open और inclusive Indo-Pacific के प्रती हमारी प्रतिवधता को दर्शाता है। खेतरिया और वैस्विक सिर्ता के लिए क्वार की सभलता बहुत महत्वपुर है। एक्सलेंसी, प्राचीन भारतिय कलाकृतियों को लोटाने की पहल के लिए मैं आपको विशे सुपसे धन्यवाद देना चाहता हूँ। और आपने जो कलाकृतिय भेजी हैं, इनमें राजस्थान, पश्चिम मंगाल, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, इसके साथ कई अन्य भारतिय राज्यों में से अव्यद तरीके से निकाली गई, सेंकडो वर्ष पुरानी मुर्तियां और चीत रहे। और इसके लिए मैं सभी भारतवास्यों की तरब से आपका विशेस आभार व्यक्त करता हूँ। अब इनको जो आपने हमें मुर्तिया पर लोटाई हैं, सारी चीज़े लोटाई हैं, उसको सही स्थान पर लोटाए जा सकेगा। मैं सभी भारतिय नागरीकों की तरब से इस पहल के लिए आपका फिर से एक बार हार्दिक आभार व्यक्त करता हूँ। क्रिकेट वोल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के महिला क्रिकेट टीम के शांदार प्रदर्शन के लिए आपको बहुत-बहुत बढ़ाई। सनिवार के मैच में अस्ट्रेलिया ने बाजिब भारी लेकिन ठुर्ला फेट अभी भाकी है। दोनों देशों की टीमों को मेरी और से हार्दिक सुबकामना है। एक्सलेंसी एक बार फिर आज आपसे विचारों का आदान प्रदान का आउसर मिला। इसके लिए मैं प्रसंत अव्यक्त करता हूं। अब मैं मीडिया के मित्रों को धन्यवाद देते हुए ओपन सेशन को समाप्त करना चाहता हूं। उसके बाद कुछ पल रुकने के बाद मैं अगले एजेंडा आइटम पर अपने विचार रखना चाहूंगा।